Welcome to OnlyIAS, स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। Environment के करंट अफेयर्स का ये हमारा सातवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम March महीने के Environment के करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे।
आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए है कि हमारे पास इस Prelims 2022 के लिए कुछ कोर्सेज हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहले इसमें एक प्रीलिम्स क्रैश कोर्स की बात हो रही है जिसका नाम तेजस है। इसमें आपको 250 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर्स, इसमें आपके करंट अफेयर्स और स्टैटिक दोनों इंक्लूडेड हैं, काफ़ी सारे टेस्ट फुल लेंथ और सेक्शनल, और वीकेंड डाउट सेशंस वगैरह सब कुछ है इसमें। इसमें आपको फ्री सी सैट के क्लासेस और उनके टेस्ट सीरीज भी मिलती है। बट स्टिल अगर आप केवल टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करना चाहते हो, आपको वीडियो लेक्चर्स नहीं चाहिए, आपका रिवीजन ऑलरेडी चल रहा है अच्छा, तो आप उसके लिए लास्ट माई लीप ज्वाइन कर सकते हो। इसमें आपके 19 सेक्शनल टेस्ट हैं, 5 करंट अफेयर्स के टेस्ट हैं, 15 फुल लेंथ टेस्ट हैं, 4 सी सैट के टेस्ट हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए आप D P P dot onlyias dot in पर ज्वाइन कर सकते हो। एट the same time एक सी सैट के लिए प्रोग्राम है जो कि ऐसे स्टूडेंट्स को केटर करता है जिनका सी सैट वीक है। तो सी सैट एक्सपर्ट प्रोग्राम आपके सभी सी सैट के टॉपिक्स को कवर करता है वीडियो लेक्चर्स के फॉर्म में, और छोटे-छोटे हैंडआउट्स भी हर लेक्चर के बाद आपको मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए, और लास्ट में कुछ फुल लेंथ टेस्ट हैं इसमें। इसके अलावा अगर आप 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारे प्रारंभ बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको एक फुल फाउंडेशन बैच के तरीके से सारी रिक्वायरमेंट्स यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से फुलफिल की जाती है। इसमें वीडियो लेक्चर्स भी हैं, स्टडी मटेरियल्स भी हैं, टेस्ट सीरीज भी हैं, मेंटोरशिप भी है, इंटरव्यू गाइडेंस भी है, सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप video dot onlyias dot in पे विजिट करो। याद रखना कि तेजस प्रोग्राम के लिए भी आपको video dot onlyias dot in पर ही विजिट करना है। अगर आपको कोई भी डाउट आता है इन सभी बैचेस से रिलेटेड तो आप हमें सिंपली इस नंबर पर कॉल कर सकते हो या फिर info at the rate onlyias dot com पर हमें मेल ड्रॉप भी कर सकते हो। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
पेरियार टाइगर रिजर्व के बारे में है। केरला के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने यह कहा कि एक नई एयर स्ट्रिप जो पेरियार टाइगर रिजर्व के पास बनाई जा रही है, उससे वहां के वाइल्ड लाइफ और इकोसिस्टम को निगेटिवली प्रभाव पड़ेगा। पेरियार टाइगर रिजर्व इसी संदर्भ में न्यूज में है। इसे आप शॉर्ट में पीटीआर बोल सकते हैं। यह आपको वेस्टर्न घाट में तमिलनाडु और केरला के रीजन में मिलता है, जो थेक्कडी एक लोकेशन है, वहां पर लोकेटेड है। मैप में लोकेशन स्पेसिफाई कर रहा हूं, ये जो मैप है वो केरला का है और ये जो मार्क मैं यहां पे लगा रहा हूं यही है पेरियार टाइगर रिजर्व। तो इसका कुछ हिस्सा जो है वो आपको मिलता है केरला में और कुछ हिस्सा मिलता है तमिलनाडु में। तो ये जो मार्क्ड एरिया है ये पेरियार टाइगर रिजर्व का है। इसे नाम मिला है पेरियार नदी के ऊपर, जो इसी रिजर्व के बीच में ओरिजिनेट होती है। 1950 में इन्हें दिया गया दर्जा सेंचुरी का और 1978 में इनका हो गया प्रमोशन और दिया गया दर्जा टाइगर रिजर्व का। बढ़ते हैं सिनेरियो में आगे। यहां पर आपको हिली और अनड्यूलेटिंग टेरेन मिलता है। जैसे जमीन कई बार आपको इस तरीके से दिखती है, अगर उस पर घास हो तो बहुत ही खूबसूरत नजारा होता है। इसे ही अनडुलेटिंग टेरेन कहा जाता है। दो मेजर रिवर्स यहाँ से फ्लो करती हैं, उनमें एक है पेरियार और दूसरी है पंबा। मुल्ला पेरियार डैम पीटीआर में ही लोकेटेड है, बहुत ही प्रोमिनेंट डैम है ये। Tropical evergreen forest, semi evergreen forest, moist deciduous forest, transitional fringe evergreen forest जो किनारों पे पाए जाते हैं, ग्रासलैंड और यूकेलिप्टस के बहुत सारे पेड़ आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। फौना में टाइगर तो मिलते ही हैं, इसके अलावा आपको मिलते हैं एलिफेंट्स। कुछ और भी जीव मिलेंगे जैसे कि gaur, sambar deer, leopard, sloth bear, wild dog, lion tail macaque, Nilgiri langur, barking deer और नीलगिरी थार। ये सब आपको मिलते हैं पीटीआर में। हमारा next article working group second के जो सिक्स्थ आईपीसीसी रिपोर्ट है उसके बारे में है। India ने जो वर्किंग ग्रुप दूसरा था या डब्ल्यू जी टू, इसके कंट्रीब्यूशन को सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट में, जो कि आईपीसीसी की एक रिपोर्ट है, welcome किया है। बताते हैं कि ये वर्किंग ग्रुप टू का क्या मतलब है। आईपीसीसी असेसमेंट रिपोर्ट जो है ये काफी कॉम्प्रिहेंसिव इवोल्यूशन होता है, इवैल्यूएशन होता है, इवोल्यूशन नहीं, वो मैंने गलती से बोल दिया, इवैल्यूएशन होता है। ये एक प्रकार का कैलकुलेशन होता है जो अर्थ के क्लाइमेट को अच्छे से स्टडी करता है। अभी तक टोटल पांच असेसमेंट किए जा चुके हैं। इन्हें शॉर्ट में ए आर कहा जाता है, असेसमेंट रिपोर्ट। तो ए आर फाइव लास्ट था और अभी जो आ रहा है that is A R six. आप इसे सिक्स असेसमेंट रिपोर्ट कह लीजिए, असेसमेंट रिपोर्ट सिक्स कह लीजिए। पहले असेसमेंट रिपोर्ट को नाइनटीन नाइंटी में तैयार किया गया था और अभी जो असेसमेंट रिपोर्ट तैयार की जा रही है वो है सिक्स्थ। एक्चुअली में इस रिपोर्ट को तैयार करने के लिए बनाए गए हैं तीन वर्किंग ग्रुप और ये बारी-बारी से अपनी रिपोर्ट सौंप रहे हैं। जो पहला वर्किंग ग्रुप था, यानी कि यहां पर जब हम चर्चा कर रहे थे डब्ल्यू जी वन, तो जो डब्ल्यू जी वन था इसने अपनी रिपोर्ट को अगस्त दो हज़ार इक्कीस में सबमिट किया था और वर्किंग ग्रुप टू ने अभी हाल ही में अपनी रिपोर्ट को पब्लिश किया। इनका टाइटल रहा climate change 2022 impact adaptation and vulnerability. क्या निकल के आया? सिटीज, जिनमें दुनिया की आधी पॉपुलेशन रहती है, मतलब आधी पॉपुलेशन गांवों में रहती है, आधी शहरों में रहती है, तो जो सिटीज हैं वो सबसे ज्यादा रिस्क में है क्लाइमेट चेंज को लेकर। वैसे तो क्लाइमेट चेंज नेशनल बॉर्डर्स नहीं पहचानता और उसका प्रभाव हर जगह इक्वली पड़ता है, लेकिन फिर भी जो गरीब देश हैं वो सबसे ज्यादा इससे हिट होंगे। इसका कारण यह है क्योंकि उनके पास क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए रिसोर्सेज की कमी है। लो इनकम पॉपुलेशन सबसे ज्यादा एडेप्टेशन गैप फेस कर रही है। क्लाइमेट चेंज के प्रभाव को मिटिगेट करने के लिए उनके पास रिसोर्सेज की कमी है। एडवर्स इंपैक्ट और इससे जो लॉसेस होने वाले हैं वो दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं। देखिए, कुछ क्लाइमेट चेंज से होने वाले नुकसान इरिवर्सिबल होते हैं। कोई स्पीसीज खत्म हो गई तो खत्म हो गई, आप उसको दोबारा जिंदा नहीं कर सकते।
तो वो इरिवर्सिबल है। और कुछ इवेंट्स हैं जो इरिवर्सिबल होते जा रहे हैं और हम उन्हें रोक भी नहीं पा रहे हैं, जैसे ग्लेशियर्स का मेल्ट होना आर्कटिक रीजन में, या पर्माफ्रॉस्ट रीजन का जो हमेशा साल भर जमे रहते थे वो धीमे धीमे गल रहे हैं, उसका भी हम कुछ कर नहीं पा रहे हैं। एक बार ये हो गया तो हम इसे कभी रिवर्स नहीं कर पाएंगे। क्लाइमेट चेंज ने फिजिकल और मेंटल हेल्थ को भी लोगों के प्रभावित किया है। ह्यूमन Society लगातार हीट स्ट्रेस फेस कर रही है, वाटर स्कैर्सिटी, फूड सिक्योरिटी की प्रॉब्लम और फ्लड का खतरा, इनके खतरे दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। ये रिपोर्ट आई है आईपीसीसी की, तो जानते हैं आईपीसीसी है क्या। आईपीसीसी एक इंटरनेशनल बॉडी है। क्लाइमेट चेंज हो रहा है, पहले इस बात को कोई मानने को तैयार ही नहीं था और नेशनल गवर्नमेंट ये बोलकर कि ये महज एक वहम है कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है, इसे नजरअंदाज कर देते थे। आवश्यकता महसूस हुई एक ऐसी बॉडी की जो साइंटिफिक डेटा कलेक्ट करके इस बात को साबित करे कि हाँ सच में क्लाइमेट चेंज हो रहा है और इसके क्या नुकसान होंगे। इसी उद्देश्य से आईपीसीसी को बनाया गया ताकि वो साइंस रिलेटेड असेसमेंट कर सकें क्लाइमेट चेंज का। इसे बनाया गया 1988 में। दो संस्थाएं इकट्ठा हुई, पहली का नाम था वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और दूसरे का नाम था यूनाइटेड नेशंस Environment प्रोग्राम। दोनों ने मिलकर बनाया आईपीसीसी को ताकि ये पॉलिसी मेकर्स को एक रेगुलर असेसमेंट करके दे सके जिसका एक साइंटिफिक बेसिस हो, जिसे कोई भी सरकार नकार ना सके कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है मतलब हो रहा है। आप देख लीजिए इसके ये रिस्क होंगे, ऐसे इसे अडाप्ट और मिटिगेट कर सकते हैं। आईपीसीसी का जो असेसमेंट था वो साइंटिफिक बेसिस बनता है सभी सरकारों के लिए हर लेवल पे कि वो पॉलिसीज बनाए जिससे हम क्लाइमेट चेंज को रोक सकें या कम से कम कम कर सकें। ये यूनाइटेड नेशंस का जो क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस है, यूएनएफसीसीसी का, United Nations Framework Convention on Climate Change, वहां पर भी निगोशिएशंस को एक दिशा देते हैं। हमारा next article Indian grey hornbill के बारे में है। गुजरात के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने प्लान किया है कि वो इंडियन ग्रे हॉर्नबिल को एक बार फिर से री इंट्रोड्यूस करेंगे गिर फॉरेस्ट के एरिया में, जहां से वो 90 साल पहले खत्म हो चुके हैं। वैसे ये बाकी जगहों पे पर्याप्त संख्या में पाए जाते हैं। इंडियन ग्रे हॉर्नबिल, इसे कॉमन हॉर्नबिल मतलब एक प्रकार की बहुत ही सामान्य हॉर्नबिल की प्रजाति है, ऐसी दिखती है जैसे कि आप इसे इमेज में देख सकते हैं। ये ब्राउनिश ग्रे कलर के होते हैं, मीडियम साइज के हॉर्नबिल होते हैं। इंडियन सबकॉन्टिनेंट में ही ये केवल पाए जाते हैं। इंडियन सबकॉन्टिनेंट में केवल India नहीं आता, बल्कि नेपाल, भूटान, बांग्लादेश ये सब भी आ जाते हैं। डाइट में ये जो बेरीज होती हैं अंजीर की, उनको खाते हैं, कीड़े मकोड़ों को खा लेते हैं, रेप्टाइल्स को भी खा जाते हैं, स्नेक्स और लिजार्ड्स को भी खा जाते हैं। दिक्कत तो तब है ना जब ये छोटे छोटे बर्ड्स को भी खा जाते हैं, पक्षियों को भी, और कई बार तो बड़ी बर्ड्स के ऊपर भी हमला कर देते हैं। तो खतरनाक जीव है ये इंडियन ग्रे हॉर्नबिल। खैर ये उनका फीडिंग पैटर्न है, बुरा नहीं लगना चाहिए। आईयूसीएन स्टेटस में है लीस्ट कंसर्न, मतलब बाकी जगहों पर इनकी संख्या है पर्याप्त। इकोसिस्टम में इनका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है, चूंकि इनकी संख्या बहुत ज्यादा है तो सीड्स को डिस्पर्स करने का एक मैसिव काम यही करते हैं।
और ये one of few hornbill species हैं जो अर्बन एरियाज में भी मिलते हैं। शहरों में भी इनको जो ऊंचे पेड़ मिल जाते हैं वहां रहते हैं। अबोरियल हैं, दिन भर पेड़ों पे ही रहते हैं। कभी कभार खाना इकट्ठा करने के लिए या फिर मिट्टी लेने के लिए, घोंसला बनाने के लिए नीचे भी आ जाते हैं। लेकिन शहरों में इनकी प्रजाति कम हो रही है because बड़े पेड़ों को काट दिया जाता है और ये छोटे पेड़ों पे रहते नहीं हैं, इसलिए इनको फूड एंड नेस्टिंग की प्रॉब्लम हो रही है और ये खत्म हो रहे हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल India के पहले डुगोंग रिजर्व के बारे में है जो कि पाक बे में बनाया जा रहा है। तमिलनाडु की सरकार ने डिसाइड किया है कि India के पहले कंजर्वेशन रिजर्व को डुगोंग के लिए gulf of Mannar Palk Bay में तैयार करेंगे। ये है हमारा India, ये है श्रीलंका, यहां पर है पाक बे और ये है गल्फ ऑफ मन्नार का पूरा एरिया। यहां पर देखिए 500 किलोमीटर पाक बे का जो पूरा एरिया है जो कि साउथ ईस्ट कोस्ट पे मिलेगा तमिलनाडु के, उसे इस डुगोंग रिजर्व के तौर पे रिकॉग्नाइज किया जा रहा है। ये एक्सटिंक्ट होने वाले हैं, इनकी संख्या बहुत कम बची है। अंडमान और निकोबार आइलैंड के आसपास तो डुगोंग की संख्या आपको 100 से भी कम मिलेगी। कंजर्वेशन की नीड है गल्फ ऑफ मन्नार और गल्फ ऑफ कच्छ में, यहां पर भी इनकी छिटपुट संख्या ही पाई जाती है। डुगोंग की बात करें तो इन्हें सी काउ के नाम से पुकारा जाता है। ऑर्डर सिरेनिया के जो चार सर्वाइविंग स्पीसीज हैं उनमें से एक है सी काउ या फिर डुगोंग डुगोंग, और ये एकमात्र हर्बीवोर मैमल है जो सिर्फ समंदर में रहता है India के रीजन में। जो डुगोंग्स हैं ये मरीन इकोसिस्टम के लिए बहुत जरूरी हैं क्योंकि उसके फूड चेन सिस्टम में इनका एक की रोल होता है। ये 30 देशों में पाए जाते हैं। India में ये हमें मिलते हैं gulf of Mannar, gulf of Kutch, Palk Bay, Andaman and Nicobar island में। यद्यपि इनकी संख्या अभी भी भारत में काफी ज्यादा कम है। आईयूसीएन के रेड लिस्ट में ये है vulnerable, wild life protection act of 1972 में ये है शेड्यूल 1 में और साइट्स के अपेंडिक्स 1 में पाए जाते हैं, प्लेस किया गया है इन्हें। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सिम्बा के बारे में है। ये एक सॉफ्टवेयर है जो एशियाटिक लॉयन को आइडेंटिफाई करता है। गुजरात के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने डिसाइड किया है कि वो सिम्बा सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करेंगे ताकि एशियाटिक लॉयन को आइडेंटिफाई कर सके और उनका प्रॉपर मैनेजमेंट एंड कंजर्वेशन हो। ये सॉफ्टवेयर जो है वो इंटेलिजेंट मार्किंग के माध्यम से एशियाटिक लॉयन को पहचानता है। फोटो आइडेंटिफिकेशन सॉफ्टवेयर है, जो फोटो खींचे जाते हैं उससे वो एशियाटिक लॉयन के ऊपर, उसकी बॉडी के ऊपर जो मार्क है उसके बेसिस पे आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि ये कोई डिफरेंट वाला है, ये जो पहले हमारे पास डेटाबेस में है उससे नया है, तो वो उसको जोड़ लेंगे और उसके बेसिस पे वो उन्हें अलग-अलग नाम भी दे देते हैं। वेटरनरी रिकॉर्ड भी तैयार किया जा सकता है डेटाबेस में ताकि पता चल सके कि कितने एशियाटिक लॉयन वहां पर हैं। डीप मशीन लर्निंग टेक्निक है जहां पर वो उनकी जो मूंछ होती है उसके स्पॉट्स को भी आइडेंटिफाई करके पता कर लेते हैं, फेस, नॉचेस, ईयर्स, उसके स्ट्रक्चर को फोटोग्राफ के जरिए आइडेंटिफाई करते हैं कि हाँ जो हमारे डेटाबेस में है ये इससे नया है, इसको ऐड कर लो। सॉफ्टवेयर के पास यूनिकनेस है कि वो फोटोग्राफ्स के माध्यम से सिमिलर पैटर्न को अलग कर लेता है, पता देता है कि डिफरेंट एशियाटिक लॉयन है या वही वाला है जो आपके डेटाबेस में है, तो काउंटिंग आसान हो जाएगी।
इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। 2017 के प्रीलिम्स का प्रश्न है, पूछा गया था एम स्ट्राइप्स हाल ही में न्यूज में देखा गया किस संदर्भ में। आपके पास चार ऑप्शंस थे और सही जवाब था मेंटेनेंस ऑफ टाइगर रिजर्व्स। हमारा next article northern river terrapin के बारे में है। टेरापिन कछुए की एक प्रजाति है। एक्सपर्ट और फॉरेस्ट ऑफिशियल्स ने जीपीएस ट्रांसमीटर्स को इंस्टॉल किया नदर्न रिवर टेरापिन में, वो जो सुंदरबन में पाए जाते हैं। महज छह हफ्तों में ही इन्होंने सौ से ज्यादा किलोमीटर की दूरी तय कर ली और अभी कई सारे कछुओं को बांग्लादेश में स्पॉट किया गया। तो नदर्न रिवर टेरापिन की बात करें, बतागुर बस्का, बतगुर बस्का कह सकते हैं, ये रिवरीन टर्टल है, नदियों में पाया जाता है साउथ ईस्ट एशिया में। एशिया का लार्जेस्ट फ्रेश वाटर और ब्रैकिश वाटर टर्टल है ये। बांग्लादेश और India में पाया जाता है। सुंदरबन वाला जो एरिया है स्पेसिफिकली वहां पे, कंबोडिया, इंडोनेशिया, मलेशिया में भी इनकी पॉपुलेशन आपको मिल जाएगी। ये म्यांमार, सिंगापुर, थाईलैंड और वियतनाम में एक्सटिंक्ट कर चुके हैं। इनकी संख्या अब वहां पर हमें देखने को नहीं मिलती है। इसके अलावा देखिए आगे की जानकारी में, ये ज़्यादातर टाइम पानी में रहना ही पसंद करते हैं, ज़मीन पर बस अंडे देने आते हैं। सीजनल माइग्रेशन भी इनमें देखा जाता है। ये सैंड बैंक्स पर रहना भी पसंद करते हैं कई बार। डाइट वर्म, डाइट में ये ऑमनीवर्स होते हैं, कुछ भी खा लेते हैं जो भी मिल गया। वाटर साइड में पानी के आसपास जो प्लांट मिल जाए या छोटे-छोटे क्लैम्स, एनिमल्स को भी खा जाते हैं। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये हैं क्रिटिकली इंडेंजर्ड, साइट्स के अपेंडिक्स वन में और wild protection act of 1972 के शेड्यूल वन में आपको मिल जाएंगे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल टाइगर डेंसिटी के बारे में है। यहां पर देखिए wild life institute of India ने अभी हाल ही में एक स्टडी करी, उसमें उन्होंने एक चीज को एनालाइज किया, that was human animal conflict को इन्होंने एनालाइज किया है। इन्होंने ये कहा कि जो सुंदरबन वाला एरिया है वहां पर टाइगर्स अपनी डेंसिटी को मीट कर चुके हैं, मतलब अब वहां पे टाइगर्स को रहने की जगह बची नहीं है, उनकी जो कैरिंग कैपेसिटी है वो खत्म हो चुकी है। And that is the reason कि टाइगर्स अक्सर जंगलों से बाहर आ जाते हैं रिहायशी इलाकों में और वहां पर ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट या ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट की संभावना बनती है। मतलब सात से ज्यादा टाइगर्स को बाहर देखा गया, स्पॉट किया गया जंगल के बाहर। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने उन्हें पकड़ा भी। डब्ल्यू I आई ने यह रिकमेंड किया कि आप इन्हें वापस से उसी जंगल में मत छोड़िए जहां से ये आए हैं। वहां से निकल के इसलिए आ रहे हैं because वहां पे उनके लिए जगह नहीं बची है। तो आप उन्हें ऐसी जगह पे लेकर जाके छोड़िए जहां पर उनके लिए एक तो फेवरेबल कंडीशन हो, दूसरी टाइगर्स की डेंसिटी वहां पे कम हो ताकि वो रह सकें। फूड और स्पेस बहुत ही इंपॉर्टेंट रीजन होता है, इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है इस बात को डिसाइड करने के लिए कि जंगल में कितने टाइगर्स रह सकते हैं। देखिए ऐसा नहीं कि टाइगर्स झुंड बना के रहें, उनका अपना एक एरिया होता है, उनका वो एरिया इस बात पर डिसाइड करता है कि उन्हें शिकार कहां तक मिल जाता है। जैसे उन्हें खाना चाहिए, अगर उन्हें 10 किलोमीटर की रेंज में शिकार मिल जाता है तो वो केवल उसी एरिया में रहेंगे, लेकिन अगर वहां पे शिकार खत्म हो गया तो फिर वो 12 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में जाना शुरू कर देंगे, क्योंकि उसके आगे उन्हें शिकार मिलेगा। जैसे जैसे शिकार खत्म होता जाएगा वो आगे के एरिया में बढ़ते जाएंगे। तो अगर वहां पे प्रे बेस अच्छा है तो वो कम एरिया में रह लेंगे, लेकिन अगर प्रे बेस कम है, शिकार कम है, तो वो ज़्यादा एरिया कवर करेंगे।
तो इस तरीके से देखा जाए तो फूड और स्पेस टाइगर के लिए बहुत जरूरी होता है। और स्पेस क्या, फूड ही डिटरमाइन करता है कि वो कितना स्पेस लेंगे, मैंने आपको बता दिया। तराई और शिवालिक हिल फॉरेस्ट का जो रीजन है जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में, वहां पर आप देख सकते हो कि 100 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में 10 से 16 टाइगर्स आपको मिल जाएंगे। उतने एरिया में उनको प्रे मिलता है। उससे ज्यादा अगर वहां पे रहेंगे तो फिर उन्हें शिकार की कमी होने लगेगी। जबकि आप बाकी जगहों पे जाओ, नॉर्थ सेंट्रल या वेस्टर्न घाट में जाओ, तो वहां पे 100 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में महज 7 से 11 टाइगर्स ही आपको मिलेंगे, जैसे कि बंदीपुर। और जो ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट है, जंगल कम है कान्हा सेंट्रल एशिया में, तो वहां पर आपको शिकार कम मिलेगा, तो वहां पे 100 स्क्वायर किलोमीटर में केवल 6 से 10 टाइगर ही आपको मिलेंगे। यहां पर प्री अवेलेबिलिटी यानी कि शिकार की उपलब्धता और टाइगर डेंसिटी, आपको फेयरली उनका रिलेशन समझ में आ रहा होगा, एक लीनियर रिलेशन आपको मिल जाएगा प्रॉपरली। अगर आप देखें तो सुंदरबन की कैरिंग कैपेसिटी घट रही है, 100 स्क्वायर किलोमीटर में महज 4 टाइगर्स आपको वहां पे मिलेंगे। इंडिया और बांग्लादेश की एक ज्वाइंट स्टडी में पाया गया 2015 में कि यहां पर देखिए लगभग 3000 स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया था सुंदरबन का, इंडिया और बांग्लादेश के बॉर्डर पे उसे इवेलुएट किया गया और वहां पे ये पाया गया कि 100 स्क्वायर किलोमीटर में महज 3 टाइगर्स की डेंसिटी है, केवल 3 ही टाइगर्स वहां पे ऑलमोस्ट रह रहे हैं। स्पेसिफिकली जाए तो 2.85, अब 2.85 टाइगर्स तो होते नहीं है, कैलकुलेशंस में जरूर आ जाते हैं। डब्ल्यू आई आई की जो स्टडी है वो इंडिकेट करती है कि सुंदरबन में 3 से 5 टाइगर्स की डेंसिटी है 100 स्क्वायर किलोमीटर में। यहां पर यह भी बताया गया है कि जो टाइगर्स हैं, वही बात है कि 2313 स्क्वायर किलोमीटर में 88 टाइगर्स पाए गए थे, तो वही रेशियो निकल के आ जाएगा। तो सैचुरेशन पॉइंट आ गया है सुंदरबन का, वहां पे अब टाइगर्स अकोमोडेट हो नहीं पाएंगे। इसका रिजल्ट निकलेगा कि ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट की संभावना बढ़ेगी। अब बात करते हैं अमेज़न रेन फॉरेस्ट के बारे में। एक स्टडी में हाल ही में यह कहा गया कि जो अमेज़न रेन फॉरेस्ट का सिग्निफिकेंट पार्ट है वो टिपिंग पॉइंट पे पहुंच गया है। अगर हम अर्ली 2000 के बेसिस पे देखें तो टिपिंग पॉइंट का क्या मतलब होता है? टिपिंग पॉइंट का मतलब ये होता है कि इसके बाद अगर हम उसे नुकसान पहुंचाएंगे तो वो एक ऐसी स्थिति में पहुंच जाएगा जहां पे वो नुकसान वो फॉरेस्ट खुद रिवर्स नहीं कर पाएगा। अभी जो थोड़ा बहुत नुकसान हम रेन फॉरेस्ट को करते हैं अमेज़न के, वो खुद को मैनेज कर लेता है, लेकिन उसके बाद वो उसे मैनेज नहीं कर पाएगा, वो नुकसान परमानेंट हो जाएगा उसके लिए। And that is the meaning of tipping point. आगे जो रिपोर्ट आई है उसके बारे में बात करेंगे, जो, अ, स्टडी पब्लिश की गई है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, ये moist broad leaf tropical rain forest होते हैं, ट्रॉपिकल रीजन में पाए जाने वाले रेन फॉरेस्ट, जो कि अमेज़न बायोम में मिलेंगे। अमेज़न जो नदी बहती है उसके आसपास के एरिया में, साउथ अमेरिका में। अमेज़न रेन फॉरेस्ट 60% आपको ब्राजील में मिलेंगे, 10% पेरू और कोलंबिया में, कुछ हिस्सा आपको Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname और फ्रेंच गुयाना में भी मिल जाएगा। सिग्निफिकेंस क्या है? अमेज़न रेन फॉरेस्ट 30% वर्ल्ड की स्पीसीज को एकोमोडेट करता है, 40,000 plant species, 16,000 tree species, thirteen thousand, uh, 1300 not thousand birds और 430 से ज्यादा मैमल्स की स्पीसीज यहां पे मिल जाएंगी। ये कार्बन सिंक की तरह भी काम करता है, मतलब ये है कि उतना कार्बन डाइऑक्साइड सिक्वेस्ट्रेट कर लेता है, सोख लेता है जितना ये रिलीज नहीं करता।
हाल की स्टडी में यह पाया गया कि जो एक्टिविटीज हैं जैसे कि डिफॉरेस्टेशन, टेम्परेचर का बढ़ना, ह्यूमन इंड्यूस्ड एक्टिविटीज, इससे इस रेन फॉरेस्ट को नुकसान हो रहा है और इसकी कैपेबिलिटी टिपिंग पॉइंट पे पहुंच रही है, मतलब ये जो डैमेज होगा उसको लेकर बाउंस बैक नहीं कर पाएगा। ड्रॉट, फॉरेस्ट फायर और डिफॉरेस्टेशन इसके लिए नुकसानदेह साबित होंगे। जो स्टडी है उसमें वार्न किया गया कि हो सकता है अमेज़न रेन फॉरेस्ट आने वाले समय में ड्राई सवाना लाइक इकोसिस्टम में कन्वर्ट हो जाए। खतरनाक स्थिति हो सकती है जहां पर ये कार्बन सोर्स की तरह काम करने लग जाएगा, वो उतना CO2 absorb नहीं कर पाएगा जितना रिलीज करने लगेगा। सवाना इकोसिस्टम क्या होता है? ये ट्रॉपिकल ग्रासलैंड होते हैं, घास का मैदान, जहां पर वार्म टेम्परेचर होता है लगभग पूरे साल और बरसात के मौसम में अच्छी बारिश होती है। वहां पर बहुत छिटपुट पेड़ पाए जाते हैं जिनमें कैनोपी नहीं होती, मतलब ग्रासेस ही ज्यादा मिलेंगी आपको और कहीं कहीं पे पेड़ मिलेंगे। ये लार्जेस्ट सवाना हमें Africa, South America, Australia, India, Myanmar, Asia में थाईलैंड और मेडागास्कर के रीजन में आपको मिल जाएंगे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल साइलिप्सी मोपोडी बिडेनी के बारे में है। ये एक फॉसिल है जिसे अभी हाल ही में यूएसए के सेंट्रल मोंटाना से खोजा गया है। ये एक ग्रुप ऑफ स्पीसीज से बिलोंग करता है जिसे वैम्पायरोपॉड्स कहा जाता है। मैं आपको बता दूं कि ऑक्टोपस जिसको आप जानते होंगे वो भी वैम्पायरोपॉड्स ग्रुप ऑफ स्पीसीज से ही बिलोंग करता है। ये लगभग 328 मिलियन ईयर्स पहले हुआ करते रहे होंगे। कार्बोनिफेरस पीरियड जो हुआ था वो 358 मिलियन से 299 मिलियन ईयर्स एगो का समय है। और अभी जो हमें फॉसिल मिला है ये अभी तक का सबसे पुराना रिकॉर्ड है किसी भी प्रकार के वैम्पायरोपॉड का। नाम से समझ में आ रहा होगा कि ये जो बिडेन के ऊपर इसका नाम रखा गया है। ये 12 सेंटीमीटर लंबा है, टॉर्पीडो जैसा इसका शेप है और इसके जो फिन्स हैं वो काफी चौड़े हैं, बड़े हैं। इससे लगता है कि इससे इन्हें तैरने में मदद मिलती होगी। इनके 10 फंक्शनल आर्म्स होते हैं, ऑक्टोपस के 8, इनके 10। इनके जो लंबे आर्म्स हैं वो शायद प्रेस को पकड़ने में मदद करते होंगे और छोटे वाले उसे कन्फाइन या मैनिपुलेट करने में। सिग्निफिकेंस ये है कि इससे ऑक्टोपस कैसे इवॉल्व हुए उनको लेकर हमारी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। देखिए कुछ जीवों के ऊपर प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि 2019 में यह प्रश्न पूछा गया था, some species of turtles are herbivores, some species of fish are herbivores, some species of marine mammals are herbivores, some species of snakes are viviparous. तो ये देखिए बहुत जनरल सी बातें हैं, तो सारा ही जो चार के चारों स्टेटमेंट है वो करेक्ट है। D is the correct answer. हमारा next article Halari breed of donkey के बारे में है। जब कोई कहता है कि गधे हो क्या, तो उसका एक सेंस ये होता है कि आप किसी काम के नहीं हैं, आप बिना काम के हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता, डोंकी बहुत ही यूजफुल होते हैं और अभी उनकी एक प्रजाति को बचाने की भी बात चल रही है, because that is under threat. Union minister of fisheries, animal husbandry and dairying ने एड्रेस किया सौराष्ट्र मालधारी सम्मेलन को, जहां पे बात की गई कि जो थ्रेटेंड ब्रीड है लाइवस्टॉक की, पार्टिकुलरली हलारी ब्रीड ऑफ डंकी, उसे हम बचाने की कोशिश करें।
हलारी डोंकी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लाइव स्टॉक बन जाता है सेमी एरिड लैंडस्केप में। बेसिकली सौराष्ट्र का जो जामनगर और द्वारका डिस्ट्रिक्ट का रीजन है वहां पे, गुजरात की बात कर रहे हैं हम लोग। भारवाड़ और राबारी जो पास्टोरलिस्ट हैं, जो चरवाही हैं या उनकी जो कम्युनिटी है, वो इस डोंकी का इस्तेमाल करते हैं सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने को लेकर। जब वो माइग्रेट भी करते हैं अपने बाकी पशुओं के साथ, तब भी डोंकी का मैसिव इस्तेमाल किया जाता है। जो पॉटर कम्युनिटी के लोग हैं वो पॉटरी के वर्क में इनका इस्तेमाल करते हैं, मिट्टी को ढोने में या फिर बर्तन को ढोने में। जो हालारी डोंकी का मिल्क है वो भी काफी एक्सपेंसिव होता है, वो 1000 पर लीटर तक जा सकता है because of its medicinal value. लेकिन इनकी संख्या कम हो रही है, इनको बचाने के कोई इमीडिएट स्टेप्स नहीं लिए गए हैं। हलारी डंकी में जो मेल्स हैं ब्रीडिंग के लिए उनकी कमी है। हलारी डोंकी का जो मिल्क है वो काफी वैल्यूएबल है, एक्सपेंसिव भी है, लेकिन उसको लेकर कोई एवेन्यूज नहीं है कि जो डोंकी को पालते हैं उन्हें कोई इंसेंटिव मिले और वो उसे बचाने की कोशिश करे। So that is the reason कि इनकी संख्या घट रही है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल प्रोजेक्ट डॉल्फिन के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने अभी हाल ही में डिस्प्लेजर एक्सप्रेस किया, बोले हम खुश नहीं हैं। बोले क्यों खुश नहीं हो? बोले प्रोजेक्ट डॉल्फिन को हमने कितने समय पहले अप्रूव कर दिया था, लेकिन ये ढंग से काम नहीं कर रहा है। तो आइए जानते हैं क्या है ये प्रोजेक्ट डॉल्फिन। प्रोजेक्ट डॉल्फिन ये जो इनिशिएटिव है इसे इन प्रिंसिपल अप्रूवल तो 2019 में ही मिल गया था, जब नेशनल गंगा काउंसिल की पहली मीटिंग हुई थी, जिसे हेड करते हैं हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, तभी इसे इन प्रिंसिपल अप्रूवल दे दिया गया। प्रोजेक्ट डॉल्फिन जो है इसे अर्थ गंगा में जो एक्टिविटीज हो रही हैं उन्हीं के तहत प्लान किया गया था। बहुत ही एम्बिशियस इंटर मिनिस्टीरियल इनिशिएटिव हुआ करता था ये, जिसे 2019 में अप्रूव किया गया प्रोजेक्ट टाइगर की लाइन पे, जिसने टाइगर की पॉपुलेशन को बहुत बढ़ा दिया। हमारा प्लान था कि हम डॉल्फिन्स की पॉपुलेशन को भी बढ़ाएंगे, लेकिन इस पर अच्छे से काम हो नहीं पा रहा है। इसे इंप्लीमेंट करने की उम्मीद है ministry of environment forest and climate change को लेकर। स्पेशल कंजर्वेशन प्रोग्राम है जिसमें गैंगेटिक डॉल्फिन को हम प्रोटेक्ट करेंगे। मैं आपको बता दूं कि ये नेशनल एक्वेटिक एनिमल भी है और इस संबंध में यूपीएससी प्रश्न भी पूछ चुकी है। सिंपल सा प्रश्न आया था 2015 के प्रीलिम्स में कि नेशनल एक्वेटिक एनिमल कौन है भारत का, और आपको जवाब देना था। 2015 के प्रीलिम्स में सेम क्वेश्चन यही वाला आया था, तो आपको बताना था जवाब। तो अभी आपको पता ही चल गया है कि नेशनल एक्वेटिक एनिमल है, तो मतलब इस प्रकार के प्रश्न आते हैं, तैयार रहिए। ये इंडिकेटर स्पीसीज भी है, पता चलता है कि पानी की क्वालिटी अच्छी है कि नहीं है, एनवायरमेंटल कंडीशन को ये बताता है। गैंगेटिक डॉल्फिन की बात करें तो 1801 में फॉर द फर्स्ट टाइम इस डॉल्फिन के बारे में हमें जानकारी मिली। ये गंगेज, ब्रह्मपुत्रा, मेघना और कर्नाफुली सांगू रिवर सिस्टम में आपको मिल जाएंगे, नेपाल, India और बांग्लादेश में। फ्रेश वाटर, साफ पानी में ही रहते हैं, इसेंशियली ब्लाइंड होते हैं, मतलब आंख से देख नहीं पाते हैं। ये अपने शिकार को हंट करने के लिए अल्ट्रासोनिक साउंड्स निकालते हैं। वो साउंड जब किसी ऑब्जेक्ट से या मछली से मान लीजिए टकरा के आया तो वो मन में, अपने दिमाग में उस मछली की इमेज बना लेते हैं और फिर उसके ऊपर हमला करते हैं। डॉल्फिन को शुशु के नाम से भी पुकारा जाता है।
Indian wild protection act of 1972 के शेड्यूल वन में है। साइट्स में जो आईयूसीएन की रेड लिस्ट है उसमें इंडेंजर्ड है। साइट्स के अपेंडिक्स वन में है जिसमें सबसे ज्यादा इंडेंजर्ड जो एनिमल्स उन्हें रखा जाता है, और सीएमएस के अपेंडिक्स टू में है, यानी कि कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज के। बाकी 2015 में पूछा गया है, ये तो मैं आपको बता ही चुका हूं। हमारा next article detailed project report के बारे में है। ये डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट किसकी है? देखिए, union minister for environment forest and climate change और यूनियन मिनिस्टर ऑफ जल शक्ति ने एक डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट अभी तैयार करी है, जिसके तहत तेरह मेजर रिवर्स को फॉरेस्ट्री इंटरवेंशन के माध्यम से रिजुविनेट किया जाएगा। ध्यान से समझिएगा, जब भी कोई प्रोजेक्ट तैयार किया जाता है तो उस प्रोजेक्ट को तैयार करने के लिए सबसे पहले तो इन प्रिंसिपल अप्रूवल ले लिया जाता है। जब इन प्रिंसिपल अप्रूवल मिल जाता है तो वो पूरा प्रोजेक्ट कैसे वर्क करेगा, इसके लिए एक डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार की जाती है, जिसमें सारी डिटेल्स दी जाती हैं कि आखिर इस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करेंगे कैसे। यहां पे जो ये प्रोजेक्ट है ये रिवर्स के लिए है, तेरह नदियों की स्थिति को बेहतर करना है, इसके लिए फॉरेस्ट्री इंटरवेंशन किया जाएगा। फॉरेस्ट्री इंटरवेंशन का मतलब यहां पे साफ है कि पेड़ पौधों को लगाकर वाटर लेवल को रिचार्ज किया जाएगा या फिर जो इरोजन होता है उसे रोकने की कोशिश की जाएगी। तो मामला आपको समझ में आ गया है। अब वो कौन सी तेरह नदियां हैं जो इसका हिस्सा हैं? दो हजार झेलम, चिनाब, रावी, बियास, सतलुज। तो ये पांच तो इंडस की ट्रिब्यूटरीज हो गई, झेलम, चिनाब, रावी, बियास, सतलुज, ये तो याद हो ही जाएंगी। फिर यमुना, ब्रह्मपुत्रा, लूनी, नर्मदा, गोदावरी, अब ये पांच पांच दस हो गई। महानदी, कृष्णा और कावेरी। तो महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये तो चार सदर्न इंडिया की या मान लीजिए सेंट्रल और सदर्न इंडिया की इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं। तो पांच तो हो गई इंडस की ट्रिब्यूटरीज, झेलम, चिनाब, रावी, बियास, सतलुज। चार हो गई वो महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। इसके बाद ब्रह्मपुत्रा नदी है, लूनी और नर्मदा है, यमुना है। अब यहां पे जो आपको याद रखनी है बात वो ये है कि गंगा नहीं है। अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा ना तो यही लेके आपको कंफ्यूज किया जाएगा, गंगा दे देंगे ऑप्शन में, फिर बोलेंगे बताओ है कि नहीं है, अब आप परेशान हो जाओगे। तो मैंने आपको स्पेसिफाई कर दिया, इन नदियों की याद आप नाम जरूर रखिएगा। तेरह रिवर्स कलेक्टिवली हमारे ज्योग्राफिकल एरिया का 45% कवर करते हैं, मतलब इनका जो पूरा कैचमेंट एरिया वगैरह है जितने भी फ्लो करते हैं 45% ज्योग्राफिकल एरिया ये कवर कर लेते हैं तेरह नदियां, तो इंपॉर्टेंट भी हैं। इसे फंड किया जाएगा national afforestation and eco development board के द्वारा। यहां पर फोकस होगा कि नदियों को रिजुविनेट करें, afforestation, catchment treatment, ecological restoration, moisture conservation, livelihood improvement, income generation, eco tourism, eco park और अवेयरनेस फैला के रिसर्च और मॉनिटरिंग भी की जाएगी। काम वही होगा ओवरऑल जो मैंने आपको बता दिया है। प्रोजेक्ट के तहत नेचुरल लैंडस्केप, एग्रीकल्चर लैंडस्केप और अर्बन लैंडस्केप पे काम किया जाएगा। पेड़ पौधे लगाएं, एग्रीकल्चर में ऐसा एग्रीकल्चर किया जाए जिससे मॉइस्चर कंटेंट बढ़े सॉइल का और वाटर रिचार्ज बेटर हो। अर्बन लैंडस्केप को इस तरीके से मैनेज किया जाए कि जो नदियां हैं वो पोल्यूटेड ना हो। जो डिफरेंट मॉडल ऑफ फॉरेस्ट्री है उसको ऑप्ट किया जाएगा, जैसे timber species, medicinal plants, grasses, shrubs, fuel fodder, ये सब उगाया जाएगा ताकि पानी का लेवल बढ़े। साइट स्पेसिफिक ट्रीटमेंट भी किए जाएंगे, सॉइल मॉइस्चर कंजर्वेशन भी किया जाएगा। ऐसी ग्रास वगैरह या पेड़ वगैरह लगाए जाएंगे जिससे कि सॉइल का इरोजन घटे, क्योंकि इससे सेडिमेंटेशन हो जाता है, फ्लड्स वगैरह का खतरा बढ़ता है। जीआईएस टेक्निक का इस्तेमाल करेंगे ये देखने के लिए कि कहां पर किस प्रकार का काम किया जाना है। ये तो सारी बातें डीपीआर के बारे में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल टोयोटा मिराई के बारे में है। Union minister for road transport and highways ने लॉन्च किया है दुनिया का मोस्ट एडवांस टेक्नोलॉजी वाला green hydrogen fuel cell electric vehicles vehicle exactly Toyota Mirai. Mirai एक जापानीज शब्द है जिसका मतलब होता है फ्यूचर, तो टोयोटा मिराई मतलब टोयोटा का फ्यूचर। ये India का पहला green hydrogen based advance fuel cell electric vehicle है। ये जो भारी भरकम शब्द है ना, green hydrogen based advanced fuel cell electric vehicle, इसका मतलब अभी मैं समझाऊंगा। इसके पहले ये जानकारी ले लीजिए कि जो कार है ये, जो कि इस प्रकार की टेक्नोलॉजी से वर्क करेगी, ये एक बार चार्ज होगी तो 650 किलोमीटर तक जा सकती है। मतलब काइंड ऑफ इलेक्ट्रिक व्हीकल है, इतना तो अंदाजा लग गया क्योंकि बात चार्जिंग की हो रही है। और इसे रिफ्यूल करने में महज 5 मिनट लगेगा, जबकि अगर इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल की बात करें तो उनको चार्ज करने में ज्यादा समय लगता है। मतलब ये है तो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल जैसा ही, लेकिन उससे कुछ अलग है, because इसमें कुछ फ्यूल वगैरह वाला लफड़ा है, क्योंकि यहाँ पे रिफ्यूलिंग की बात हो रही है। तो दो बातें तो आपको आइडिया लग गया। एक तो ये सिंगल चार्ज में 650 किलोमीटर की दूरी तय कर सकती है, मतलब ये इलेक्ट्रिक व्हीकल जैसा ही होगा। दूसरा, इसमें रिफ्यूलिंग टाइम केवल 5 मिनट का है, मतलब इसमें कोई ना कोई फ्यूल तो इस्तेमाल किया जाता होगा। मतलब इसमें होता यह है, मैं आपको बता रहा हूं कि इलेक्ट्रिसिटी को फ्यूल के जरिए व्हीकल में ही बनाया जाता है। अभी कैसे होता है अभी हम समझ लेंगे। सिग्निफिकेंस की बात करें तो इस प्रकार का पहला प्रोजेक्ट होगा जो भारत में लगाया जा रहा है, जिसमें हम ग्रीन हाइड्रोजन बेस्ड इकोसिस्टम को डेवलप करने की कोशिश करेंगे और अवेयर करेंगे लोगों को एफसीईवी टेक्नोलॉजी के बारे में। यहां पर जो फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं इन्हें हाइड्रोजन से पावर किया जाएगा। ये पूरी तरीके से एनवायरमेंट फ्रेंडली हैं और जो इनका टेल पाइप एमिशन है उसमें पानी के अलावा कुछ निकलता नहीं है, मतलब कोई गैस वैस कुछ नहीं। अब इसमें असल मामला यह है कि फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल काम कैसे करता है। फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल ये कोई ऐसी बैटरी नहीं है जिसको चार्ज कर लें और उसके बाद उससे व्हीकल चले, because उसको चार्ज करने में वापस से काफी समय लग जाएगा। यहां पे हम हाइड्रोजन को सोर्स ऑफ फ्यूल के तौर पे इस्तेमाल करते हैं और एक होता है ऑक्सीडेंट। जब ये हाइड्रोजन उस ऑक्सीडेंट यानी कि ऑक्सीजन के साथ मिलता है तो इससे बनती है इलेक्ट्रिसिटी। ये एक इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोसेस के जरिए होता है, मतलब जो व्हीकल है वहीं पर इलेक्ट्रिसिटी को बनाया जाता है हाइड्रोजन का इस्तेमाल करके। सिंपली अगर हम बात करें तो ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को गाड़ी में मिक्स करता है व्हीकल के भीतर ही और इलेक्ट्रिक करंट जनरेट करता है, जिसके बाद बाई प्रोडक्ट के तौर पे सिर्फ पानी ही निकलता है और कुछ नहीं। तो जो कन्वेंशनल व्हीकल है या फिर एक इलेक्ट्रिक व्हीकल है, ये उसके जैसा है या उससे अलग है? मन में एक सवाल आ रहा होगा, चलिए इसका जवाब लेते हैं। जो फ्यूल सेल है वो इलेक्ट्रिसिटी को इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोसेस के माध्यम से व्हीकल में ही जनरेट करता है, जबकि जो बैटरी इलेक्ट्रिसिटी व्हीकल होती है वहां पर हम बैटरी को चार्ज करते हैं और उससे जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है बैटरी से, उससे वो व्हीकल चलती है। तो कुल मिला के जो आपको नॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स दिखती हैं उनमें एक बैटरी होती है जो एनर्जी को स्टोर करके रखती है, जबकि ये जो व्हीकल जिसकी अभी हम बात कर रहे हैं जो कि फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल है, इसमें इलेक्ट्रिसिटी को जन-, स्टोर नहीं किया जाता, बल्कि वो व्हीकल में ही जनरेट की जाती है। इससे कंटिन्यूअस सप्लाई बनी रहती है, ये इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर करता ही नहीं है और फ्यूल और ऑक्सीजन की कांस्टेंट सप्लाई पर रिलाई करता है। इन that sense ये कन्वेंशनल इंटरनल कंबशन इंजन की तरह है, जिसमें आप पेट्रोल डालोगे तो पेट्रोल से वो गाड़ी चलेगी। वैसे यहां पे आप हाइड्रोजन और ऑक्सीजन डालोगे तो उसी से बिजली बनके गाड़ी चलेगी। हालांकि जो कंबशन इंजन होता है उसमें इंजन में कुछ मूविंग पार्ट्स होते हैं जो उस व्हीकल को रन करवाते हैं। फ्यूल सेल में कोई मूविंग पार्ट नहीं होता क्योंकि वो तो इलेक्ट्रिसिटी से चल रहा होता है। बस यहां पर हम हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिक्स करके व्हीकल में इलेक्ट्रिसिटी बना लेते हैं और उसी इलेक्ट्रिसिटी से ये व्हीकल चलती है। और बाद में मान लीजिए हाइड्रोजन फ्यूल खत्म हो गया तो पांच मिनट में रिफिलिंग हो जाएगी। तो ये मामला है टोयोटा मिराई का। I hope you got the point. कल है वो बोमा कैप्चरिंग टेक्निक के बारे में है। काफी अनकॉमन एक्सपेरिमेंट किया गया अफ्रीका के बोमा टेक्निक के आधार पर केवलादेव नेशनल पार्क में। मैं आपको बता दूं केवलादेव नेशनल पार्क है राजस्थान में, जहां पर जो मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व है वहां पर ट्रांसलोकेशन के लिए स्पॉटेड डियर को कैप्चर किया गया इस टेक्निक का इस्तेमाल करके। अब इसमें होता क्या है पहले आम बोलचाल की भाषा में बता देता हूं। बेसिकली मान लीजिए हमें किसी जीव को पकड़ना है, कैच करना है, तो हम एक फनल शेप का कोई स्ट्रक्चर तैयार कर लेते हैं, कुछ ऐसा, ठीक है। अब यहां से मान लीजिए कुछ कोई झुंड है जानवरों का, यहां पे स्पॉटेड डियर की बात कर लेते हैं, वो यहां पर हैं तो उनका पीछा किया जाएगा। जब उनका पीछा किया जाएगा तो वो इस ओर भागेंगे, तो वो चूंकि ये एरिया जो इनिशियल फेज है वहां पे खुला हुआ रहेगा तो इसके अंदर एंटर कर जाएंगे, ये रास्ता आगे सकरा होता चला जाएगा और फिर यहां पर उन्हें कैप्चर कर लिया जाएगा और फिर उन्हें किसी भी ट्रांसपोर्टेशन व्हीकल में रख के जहां भी उन्हें ट्रांसलोकेट करना है ट्रांसलोकेट कर दिया जाएगा। ये जो टैक्टी, ये जो टेक्निक है किसी भी जीव को कैप्चर करने की, इसे ही बोमा कैप्चरिंग टेक्निक कहा जाता है। ये टेक्निक अफ्रीका में बहुत ही ज्यादा पॉपुलर है। ये फनल लाइक फेंसिंग करी जाती है। फेंसिंग करने के लिए बेसिकली हम कोशिश करते हैं कि जो ग्रीनरी है, ग्रास एंड ऑल है, उसका इस्तेमाल करें ताकि वो उन्हें नेचुरल लगे और वो उसमें एंटर कर जाए। काफी पुरानी टेक्निक है, पहले इसका इस्तेमाल एलिफेंट्स को पकड़ने के लिए किया जाता था। अब ये ट्रांसलोकेशन सिग्निफिकेंट क्यों है? देखिए, जो मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है वहां पर टाइगर्स को रिलोकेट करना है, लेकिन टाइगर्स वहां पर जाए उसके पहले वहां पर उनके लिए शिकार का होना जरूरी है, प्रे का होना जरूरी है। दैट इज द रीजन कि इन जीवों को भी वहां पर ट्रांसलोकेट किया जा रहा है। कुल मिला के उनका खाना तैयार किया जा रहा है। वैसे गलत बात है ना, ठीक है।
अब देखिए केवलादेव नेशनल पार्क जो है वो राजस्थान के भरतपुर में है। ये मैन मेड और मैन मैनेज्ड वेटलैंड है। 1971 में इसे सेंचुरी का दर्जा दिया गया, प्रोटेक्टेड सेंचुरी के तौर पर डिक्लेयर किया गया और ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। बेसिक जानकारियां हैं, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आप कह सकते हो। पार्क का जो वन थर्ड एरिया है वो माउंट्स या ओपन वाटर से आपको सबमर्ज मिलेगा और या तो वहां पे सबमर्ज्ड या इमर्ज ग्रासेस मिल जाएंगे। काफी खूबसूरत है वैसे। एक बार मैं वहां पे गया था, ये जो केवलादेव नेशनल पार्क है तो मैंने एक बार वहां पे विजिट किया था। अच्छी जगह है, बर्ड वॉचर्स के लिए बढ़िया आपको नज़ारे मिल जाएंगे। मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व की बात करते हैं। ये कोटा में राजस्थान में लोकेटेड है। मुकुंदरा हिल जो है ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के रूप में 1955 में डिक्लेयर किया गया था। नेशनल पार्क इसे बनाया गया 2004 में। जो रिजर्व है इसके ईस्टर्न बैंक पे आपको मिल जाएगा, located on the eastern bank of Chambal river. ये चंबल रिवर के ईस्टर्न बैंक में है, मैं क्लैरिफाई करता हूं। और यहाँ पर जो पानी एंड ऑल आता है वो उसकी ट्रिब्यूटरीज से आ जाता है। जो पार्क है वो दो पैरेलल माउंटेन्स के बीच में आपको मिलेगा जिनके नाम है मुकुंदरा और गारगोला। टाइगर रिजर्व में आपको मिलेंगी तीन सेंचुरीज, दारा, जवाहर सागर और चंबल। चंबल सेंचुरी भी मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व का ही पार्ट है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल जो है वो हिमालयन ग्रिफिन ग्रिफिन वल्चर के बारे में है। सौ हिमालयन ग्रिफिन वल्चर्स को अभी मरा हुआ पाया है गया है, उम्मीद है पॉइजनिंग। आसाम का ये मामला है। बात करते हैं हिमालयन ग्रिफिन वल्चर्स के बारे में। इनका साइंटिफिक नाम है जिप्स हिमालयंसिस। बहुत अनयूजुअल है कि आपसे पूछा जाए। ये बहुत ही रेयर और लार्जेस्ट बर्ड है जो कि हिमालयाज के रीजन में आपको मिल जाएगी। ये मेनली ऊंचाई पर रहना पसंद करते हैं, मतलब डेढ़ किलोमीटर की हाइट पर ये अक्सर रहते हैं, 1500 मीटर की हिमालयन रीजन में और तिब्बतियन प्लेटू में। कंट्रीज की बात करें तो आपको मिल जाएंगे western China, Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Afghanistan और पाकिस्तान, मतलब सेंट्रल एशिया और इंडियन पेनिनसुला के आसपास का जो रीजन है। इसके अलावा जो माउंटेन रेंजेस है इंडिया, नेपाल और भूटान की, वहां पर भी आपको ये वल्चर्स मिल जाएंगे। सैंडी ब्राउन कलर के होते हैं, पैल या फीदरलेस हेड होता है इनका। ये या तो अकेले या ग्रुप्स में रहना पसंद करते हैं। यूजुअली अगर इनको कुछ खाने पीने की चीज मिल जाए, किसी भी जीव का शव मिल जाए, तो वहां पे इकट्ठा हो जाते हैं। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में है ये नियर थ्रेटेंड यानी कि एंटी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल आर्सेनिक पोल्यूशन के बारे में है। जल जीवन मिशन चल रहा है भारत सरकार का, जहां पर जब फंड्स को एलोकेट किया जाता है स्टेट्स या यूटीज को, तो टेन परसेंट का वेटेज ऐसी पॉपुलेशन वाली एरिया को दिया जाता है जो किसी ऐसे एरिया में रहते हैं जहां पर केमिकल कंटेमिनेशन पानी में बहुत ज्यादा है, इंक्लूडिंग आर्सेनिक। आर्सेनिक काफी खतरनाक हो जाता है, लाइफ थ्रेटनिंग भी होता है। आर्सेनिक एक natural semi metallic chemical component है जो अर्थ के क्रस्ट में मिलता है। ये वाइडली आपको एनवायरनमेंट में मिल जाएगा, हवा में भी मिल जाएगा, पानी में भी मिल जाएगा और मिट्टी में भी मिल जाएगा। जो इनऑर्गेनिक आर्सेनिक कंपाउंड है वो ज्यादा खतरनाक होता है ऑर्गेनिक की तुलना में।
अगर आप सोर्सेज की बात करें तो जो 90% आर्सेनिक पोल्यूशन आपको मिलेगा वो तो जियोजेनिक होता है। जियोजेनिक का मतलब ये होता है कि जो क्रस्ट का हमारे निर्माण हुआ है, अर्थ जब बनी है उसके दौरान ही आर्सेनिक सॉइल्स एंड ऑल में प्रेजेंट है और वो पानी के साथ मिल जाता है, उसको पोल्यूट कर देता है। जो एलुवियल सेडिमेंट्स होते हैं वो आर्सेनिक कंटेमिनेशन का मेजर पार्ट होते हैं, because वहां पर वो थोड़ा सा लूज फॉर्म में होता है और जल्दी से मिक्स हो जाता है ग्राउंड वाटर के साथ। बाकी tectonic process, mountain building, erosion, sedimentation, ये जो नेचुरल प्रक्रिया है इससे भी ये पोल्यूशन होता रहता है। ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्शन जब किया जाता है अनकंसोलिडेटेड सेडिमेंट्री एक्विफर्स से, तो वहां पर ये कंटेमिनेशन ज्यादा खतरनाक होता है। जो यंगर ओरोजेनिक बेल्ट्स हैं जहां पर चट्टानी नहीं बनी हुई है, वहां पर ये कंटेमिनेशन ज्यादा प्रभावी होता है। प्रभाव की बात करते हैं तो इससे पॉइजनिंग हो सकती है किसी भी ह्यूमन को अगर आर्सेनिक हमारी बॉडी में जाता है इंजेक्शन के जरिए, एब्सॉर्प्शन के जरिए, या फिर हम किसी भी फॉर्म में उसे इनहेल करते हैं। तो अगर हम लंबे समय तक आर्सेनिक के प्रभाव में रहते हैं या ग्राउंड वाटर का लंबे समय तक इस्तेमाल कर रहे हैं जो कंटेमिनेटेड है आर्सेनिक से, तो कई सारे हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं जिसमें skin, lungs, kidney, bladder cancer तक शामिल है। मतलब इन पार्ट्स को नुकसान हो सकता है, कोरोनरी हेल्थ डिसीज हो सकती है, बाकी ब्रोंकियाटिसिस, इसके अलावा कुछ अन्य बीमारियों के होने का भी खतरा रहता है, इंक्लूडिंग आर्सेनिकोसिस। ठीक है, हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बीबीएनजे ट्रीटी के बारे में है। फोर्थ इंटरगवर्नमेंटल कॉन्फ्रेंस हुआ है आईसीजी फोर ओआईएस मीटिंग को लेकर। सबसे पहले तो बीबीएनजे ट्रीटी का मतलब क्या है, फुल फॉर्म समझ जाएंगे तो आपको वैसे ही आधी बात क्लियर हो जाएगी। यहां पर इसका फुल फॉर्म है बायोडाइवर्सिटी बियॉन्ड नेशनल जुरिस्डिक्शन। देखिए, बायोडाइवर्सिटी हर देश के पास होती है, लेकिन कुछ बायोडाइवर्सिटीज ऐसी होती हैं जो किसी भी देश के डोमेन में नहीं होती। उन्हें कैसे कंजर्व किया जाए, प्रोटेक्ट किया जाए, उसके लिए है ये बीबीएनजे ट्रीटी। एग्जाम्पल के तौर पे हर देश के पास समंदर का कुछ हिस्सा होता है जिसमें शामिल होते हैं टेरिटोरियल सी, कॉन्टिग्यूअस जोन और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। लेकिन उसके बाद एक एरिया आता है हाई सी का, जिसे कोई ओन नहीं करता। वहां पर भी तो बायोडाइवर्सिटी होती है। अगर उसका कोई ओवर एक्सप्लॉयटेशन करे, उसे नुकसान पहुंचाए, तो उसका नुकसान अल्टीमेटली पूरी दुनिया को होगा। तो हाई सी का जो एरिया है, वहां की जो बायोडाइवर्सिटी है, उसे आप बायोडाइवर्सिटी बियॉन्ड नेशनल जुरिस्डिक्शन बोल सकते हैं कि नहीं, क्योंकि वहां पे किसी भी देश का जुरिस्डिक्शन नहीं है। तो इस प्रकार की बायोडाइवर्सिटी को बचाने के लिए जो ट्रीटी साइन की गई है, that is BBNJ treaty. अब आपको कॉन्टेक्स्ट समझ में आ गया। इसी की चौथी जो कॉन्फ्रेंस है उसको आयोजित किया गया था और ये जो पूरा आयोजन था वो अनक्लॉज के अंडर में हुआ। फुल फॉर्म है United Nations Convention on the Law of the Sea. BBNJ treaty को ट्रीटी ऑफ हाई सी के नाम से भी पुकारा जाता है because इसमें फोकस एरिया हाई सी का रहता है, मतलब वो एरिया जो किसी भी देश के नेशनल जुरिस्डिक्शन में नहीं आता, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के बाहर का हिस्सा हाई सी का। इनफैक्ट हाई सी 95% कवर करता है जो भी वाटर बॉडीज हैं उनका। ये कोशिश करते हैं कि जो मरीन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी है उसका सस्टेनेबल इस्तेमाल किया जाए और यूनाइटेड नेशंस के एम्बिट में निगोशिएशंस किए जाएं यहाँ की बायोडाइवर्सिटी को बचाने के लिए।
ट्रीटी को अनक्लॉज के फ्रेमवर्क के भीतर ही इंप्लीमेंट किया गया है और ये हाई सी के एरिया को कवर करता है। यहाँ पर देखिए बेसिकली एक पैकेज है जिसमें कई सारे एलिमेंट्स इन्वॉल्व हैं। कोशिश की जाती है कि मरीन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के सस्टेनेबल यूज और कंजर्वेशन को बेटर किया जाए, ठीक है। फर्दर वहां के मरीन जेनेटिक रिसोर्सेस और जो बाकी नेशनल जुरिस्डिक्शन के बियॉन्ड इकोसिस्टम है उसे बचाया जाए। एरिया बेस्ड मैनेजमेंट टूल्स तैयार किए जाएं। हर एरिया को मैनेज करने का तरीका अलग हो सकता है, टूल्स अलग हो सकते हैं, तो उनको अलग अलग बाइफर्केट कर लें। एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट किया जाए, कितना नुकसान हो रहा है। कैपेसिटी बिल्डिंग की जाए ताकि मरीन टेक्नोलॉजी को ट्रांसफर कर सकें और सभी देश जो मरीन एनवायरमेंट है उसे बचा सकें। हाई सी अलायंस एक बना था 2011 में, इसमें कई सारे ऑर्गेनाइजेशंस और ग्रुप्स शामिल हैं जो एक स्ट्रॉन्ग कॉमन वॉइस के साथ आते हैं। 40 से ज़्यादा एनजीओज और आईयूसीएन इसमें शामिल है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल मरकरी पोल्यूशन के बारे में है। अभी कंसेंसस बन रहा है कि इंडोनेशिया के बाली में कई सारे देश इकट्ठा हों और साइन करें एक नॉन बाइंडिंग डिक्लेरेशन कि जो इलीगल ट्रेड होता है मरकरी का उसे रोका जाए, क्योंकि इससे मरकरी पोल्यूशन के बढ़ने का खतरा बढ़ जाता है। मरकरी एक नेचुरली अकरिंग एलिमेंट है जो आपको हर जगह मिलता है, हवा में, पानी में, मिट्टी में। ये एटमॉस्फेयर में नेचुरल प्रोसेस के जरिए भी आता है, जरूरी नहीं कि हम ये पोल्यूशन फैलाएं। ये रॉक की weathering, volcanic eruption, geothermal activity, forest fire सबसे पैदा होता है। मरकरी ह्यूमन एक्टिविटीज से भी फैलता है और वो कई बार पोल्यूशन का एक मेजर कॉज भी बन जाता है। मरकरी के कई सारे टॉक्सिक इफेक्ट होते हैं जो प्रभावित करते हैं हमारे नर्वस सिस्टम को, डाइजेस्टिव और इम्यून सिस्टम को, प्रभावित करते हैं लंग्स, किडनी, स्किन और आईज को। देखिए, इसे डब्ल्यू एच ओ ने chemical of major public health concern भी डिक्लेयर किया है, मतलब टॉप टेन केमिकल्स जो इंसान को प्रभावित करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं, उनमें एक मरकरी भी है। इससे होती है Minamata disease. Minamata disease basically होती है मिथाइल मरकरी पॉइजनिंग से। इसे नाम मिनिमाटा डिसीज दिया गया बिकॉज इसे सबसे पहले ऑब्जर्व किया गया जापान के मिनिमाटा बे के आसपास रहने वाले लोगों में। वहां पर जो कंटेमिनेटेड फिश थी उन्होंने उसको खाया और उन्हें हो गई बीमारी, तो इसलिए इस बीमारी का नाम रखा गया मिनिमाटा डिसीज। इस संबंध में देखिए एक बात और आ रही है, चूंकि मरकरी से मिनिमाटा डिसीज भी लिंक्ड है, तो इंडोनेशिया की सरकार ये भी प्लान बना रही है कि जो भी लोग इस नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट को साइन करने के लिए आ रहे हैं वो मिनिमाटा कन्वेंशन को लेकर भी खुद को कमिटमेंट शो करें कि हम इसके लिए भी और अच्छी तरीके से काम करेंगे और मरकरी के ग्लोबल इलीगल ट्रेड को रोकेंगे। जो नॉन बाइंडिंग डिक्लेरेशन होगा उसके होंगे तीन हिस्से। हम प्रैक्टिकल टूल्स डेवलप करेंगे कि कैसे इंफॉर्मेशन शेयरिंग की जाए, नोटिफिकेशन जारी करी जाए और मरकरी के इलीगल ट्रेड को रोका जाए। दूसरा कि एक्सपीरियंस और प्रैक्टिसेस को एक्सचेंज करेंगे। इलीगल ट्रेड को रोकने के लिए अगर किसी देश ने बढ़िया काम किया है तो बताए कि उसने कैसे किया। और तीसरा कि हम एग्जाम्पल शेयर करेंगे ऐसे कौन से कानून थे जिन्होंने इलीगल ट्रेड को रोका या डेटा या इंफॉर्मेशन उस संबंध में कैसे बढ़िया है। मिनिमाटा कन्वेंशन की बात करते हैं जो मिनिमाटा डिसीज को रोकने के लिए लाया गया था। ये यूनाइटेड नेशंस की एक ट्रीटी है, ग्लोबल ट्रीटी ह्यूमन हेल्थ और एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए है मरकरी के एडवर्स इफेक्ट से। जो फिफ्थ सेशन हुआ 2013 में स्विट्जरलैंड के जिनेवा में इंटर गवर्नमेंटल निगोशिएटिंग कमेटी का, उसी के दौरान मिनिमाटा कन्वेंशन साइन किया गया और ये इफेक्टिव हुआ 2017 में।
इसके जरिए जो एंथ्रोपोजेनिक रिलीज है मरकरी का, जो इंसान करते हैं, हम करते हैं, जो पोल्यूशन का कॉज बनता है, हम उसको रोकेंगे और इसके लिए कुछ की ऑब्लिगेशंस फॉलो करने होते हैं। कन्वेंशन में जो मरकरी का इंटरिम स्टोरेज होता है, क्योंकि वहां से कई बार वो कॉज ऑफ पोल्यूशन बन जाता है, फर्दर अगर वो वेस्ट में कन्वर्ट हुआ तो वो कैसे डिस्पोज किया जाए कि वो पोल्यूशन कॉज ना करे। India ने इस कन्वेंशन को रेटिफाई किया है, ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल लेड पॉइजनिंग के बारे में है। जाम्बिया के काव्य माइन में या उसके आसपास के रहने वाले बच्चों में लेड पॉइजनिंग देखी गई है। यह है अफ्रीका, यहां पे है जाम्बिया। यहां की माइन के आसपास बच्चों में लेड पॉइजनिंग देखी गई है, जो कि अर्थ क्रस्ट में पाया जाने वाला एक टॉक्सिक मेटल है। ये ब्रेन, लिवर, किडनी, बोन्स को प्रभावित करता है, टीथ और बोन्स को भी प्रभावित करता है। ब्लड में लेड की कितनी मात्रा है, इसके माध्यम से पता किया जाता है कि पॉइजनिंग का लेवल क्या है। ये न्यूरोटॉक्सिन की तरह वर्क करता है, बच्चों के ब्रेन को डिस्टॉर्ट कर देता है। ये कम एज के बच्चों को ज्यादा प्रभावित करता है क्योंकि उनका ब्रेन डेवलप भी नहीं हुआ होता, और इससे अगर वो पोल्यूशन या उससे वो पॉइजनिंग को फेस करते हैं तो लाइफ लॉन्ग न्यूरोलॉजिकल, कॉग्निटिव और फिजिकल इंपेयरमेंट हो सकती है। इससे उनकी मेंटल हेल्थ और बिहेवियर प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं, सीवियर कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं। लेकिन ये बात किसी को समझ में तब तक नहीं आएगी जब तक ये ना बताया जाए कि कितने पैसे का नुकसान हो रहा है इस प्रकार की पॉइजनिंग से। तो इकोनॉमी के टर्म्स में बताते हैं, जो बच्चे इससे प्रभावित होते हैं हम उनके इकोनॉमिक पोटेंशियल को यूटिलाइज नहीं कर पाते। इससे ग्लोबल इकोनॉमी को लगभग 1 ट्रिलियन यूएस डॉलर का नुकसान होता है उनकी पूरी लाइफ टाइम के बेसिस पे। जो लेड पॉइजनिंग है उसके सोर्सेस क्या हो सकते हैं? एनवायरमेंटल सोर्सेस हो सकते हैं, ऑक्यूपेशनल भी हो सकते हैं। अगर कोई ऐसा मटेरियल बर्न किया जा रहा है जहां पर लेड है, जैसे कि स्मेल्टिंग, ओर से किसी मेटल को निकालना, रिसाइकलिंग, लेडेड पेंट को हटाना, स्ट्रिपिंग करना, या फिर एविएशन फ्यूल में लेड का इस्तेमाल करना, या फिर लेड कंटेमिनेटेड डस्ट या वाटर का, जैसे पानी है जिस, जिसमें पाइप है जो लेड से कोटेड है या कुछ भी है तो उससे पानी आ रहा है तो फिर हो सकता है ये। और लेड सोर्सेस कंटेनर्स में अगर कोई चीज आ रही है फूड एंड ऑल, तो उससे भी लेड कंटेमिनेशन हो सकता है। देखिए, इस संबंध में 2012 में प्रश्न आया था, लेड इंजेस्टेड या इनहेल्ड हो तो हैजार्ड की तरह काम करता है हेल्थ के लिए। वैसे तो पेट्रोल में लेड के एडिशन को बंद कर दिया गया है, लेकिन फिर भी लेड पॉइजनिंग का सोर्स क्या हो सकता है? Smelting unit, pens and pencils, paints, hair oils and cosmetics. सही जवाब है 1 और 3, B will be the answer. हमारा next article frontiers 2022 noise, blaze and mismatches के बारे में है। यूएनईपी की एनुअल रिपोर्ट है, एनुअल फ्रंटियर रिपोर्ट, टाइटल रहा नॉइज, ब्लेजेस एंड मिसमैचेस। यहां पर जो ढाका है उसे दुनिया की सबसे शोरगुल वाली सिटी के रूप में डिक्लेयर किया गया है। रिलीज किया गया है UNEP, United Nations Environment Programme के द्वारा, जहां पर 61 सिटीज में दुनिया भर के नॉइज लेवल को इवेल्युएट किया गया। WHO कहता है कि एक लिमिटेड नॉइज ठीक है, उसके ऊपर नहीं।
तो क्या है permissible noise level? 55 decibel residential areas के लिए और 70 डेसिबल कमर्शियल एरियाज के लिए, जहां पर ट्रैफिक एंड ऑल काफी ज्यादा होता है। इसके ऊपर अगर नॉइज लेवल बढ़ता है तो उसे नॉइज पोल्यूशन की श्रेणी में डाल दिया जाएगा। डब्ल्यू एच ओ बोलता है कि अगर नॉइज 70 डेसिबल के ऊपर रहता है एक लंबे समय तक तो हियरिंग लॉस का खतरा बना रहता है। क्या निकल के आया? दुनिया की तीन सबसे ज्यादा शोरगुल वाली सिटी साउथ एशिया से ही है। पहली ढाका, जहां पर नॉइज का लेवल पाया गया है 119 डेसिबल, ये दुनिया की नॉइजिएस्ट सिटी बन गई है। दूसरी उत्तर प्रदेश की मुरादाबाद। आपके दिमाग में होंगे दिल्ली, मुंबई और बेंगलोर, और यहां तो मुरादाबाद बाजी मार ले गया। सेकेंड नॉइजिएस्ट सिटी बनी है दुनिया की मुरादाबाद, छुपा रुस्तम निकला। इंडियन सिटीज में अगर आप देखें तो दिल्ली 83 डेसिबल पे, कोलकाता और आसनसोल 89 डेसिबल पे वेस्ट बंगाल में, और जयपुर 84 डेसिबल पे नॉइसफुल सिटीज बन गई हैं। सबसे शांत शहर कौन सा है? एवरेस्ट, जॉर्डन का एक शहर है, वहां पे 60 डेसिबल का शोरगुल देखा गया है। और सेकंड नंबर पे अगर शांत शहरों की बात करें तो फ्रांस का लियोन आता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल जो है वो कोरल ब्लीचिंग के बारे में है। जो मैनेजमेंट अथॉरिटी है दुनिया के सबसे बड़े कोरल रीफ सिस्टम की, जो ऑस्ट्रेलिया का ग्रेट बैरियर रीफ है, जो आपको मिलता है ऑस्ट्रेलिया के ईस्टर्न कोस्ट पे, ये काफी बड़ा सा आपको ब्रीफ ये जो बैरियर रीफ का सिस्टम है वो दिख रहा है। यहां पर अभी ये निकल के आया है कि जो ग्रेट बैरियर रीफ है वो धीमे धीमे कन्फाइन हो रहा है। अब वहां पे मास कोरल ब्लीचिंग देखी जा रही है। अब कोरल रीफ क्या होते हैं और कोरल ब्लीचिंग क्या होती है? देखिए, कोरल्स मरीन इन्वर्टिब्रेट्स होते हैं, अकशेरुकी जीव होते हैं जिनके पास स्पाइन या रीढ़ की हड्डी नहीं होती। हर कोरल को अगर आप एक इंडिविजुअल कोरल की बात करें तो उसे पॉलिप कहा जाता है। ऐसे कई सारे पॉलिप्स जब इकट्ठा हो जाते हैं तो बनती है एक कॉलोनी। ये कॉलोनी कई सारे पॉलिप्स और जनरेट करती है, कई सारी कॉपीज बनती हैं, तो ये पॉलिप्स का ये जो पूरा कॉलोनी है वो बढ़ता चला जाता है। ये कोरल्स मरते हैं, इनके ऊपर एक कवच होता है जो होता है कैल्शियम कार्बोनेट का। तो जब ये मर जाते हैं तो इनका वो जो कवच है वो बिखर जाता है, कैल्शियम कार्बोनेट वो एक बेस बन जाता है, उसके ऊपर नए पॉलिप्स आते हैं, नई कॉलोनीज बनती हैं। तो इस तरीके से जो कैल्शियम कार्बोनेट का उनका जो खोल है, जो कवच है, वो एक रीफ बनाता चला जाता है जिसके ऊपर बाकी के कोरल्स या कॉलोनीज सर्वाइव करती रहती हैं। ये जो कोरल्स हैं ये एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप स्टैब्लिश करते हैं सिंगल सेल्ड एल्गी के साथ, जिसे कहा जाता है जू जेंथलाई। ये जो एल्गी होते हैं ये सूरज की रोशनी में खाना बनाते हैं, इसीलिए कोरल्स वहां नहीं पाए जाते जहां पर पानी बहुत गहरा हो या गंदा हो, क्योंकि सूरज की रोशनी पहुंच नहीं पाएगी इन कोरल्स में, ये जो एल्गीज है उनके पास। इसलिए पानी साफ हो, ज्यादा गंदा ना हो और बहुत गहरा पानी ना हो। टेम्परेचर मॉडरेट होना चाहिए, 27-28 डिग्री सेल्सियस का। ज्यादा टेम्परेचर होगा तो फिर उनके लिए सिचुएशन जो है वो फेवरेबल नहीं होगी। तो एल्गीज वो जो खाना बनाते हैं वही खाना ये जो कोरल पॉलिप्स हैं वो खाते हैं, और ये जो एल्गी होता है इसको ये कोरल्स दे देते हैं एक बेस जहां पर वो सर्वाइव कर पाता है और न्यूट्रिएंट्स ले पाता है। इन दैट केस दोनों एक दूसरे को फायदा पहुंचाते हैं। जो जू जैंथलाई होता है उसके कई सारे कलर्स होते हैं, इसीलिए ये जो कोरल्स होते हैं इनको आप कई सारे कलर्स में देखते हैं। एक्चुअली में वो कलर्स कोरल्स का नहीं होता, वो कलर्स तो उन एल्गीज का होता है जो उनके ऊपर रिसाइड करते हैं। अगर ये एल्गीज इस कोरल पर से हट जाए तो जो कोरल का कलर है वो तो सफेद होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का कवच, तो लगता है जैसे उनका कलर चला गया, तो उसे ब्लीचिंग बोल देते हैं। ऑस्ट्रेलिया का जो ग्रेट बैरियर रीफ है वो दुनिया का सबसे बड़ा रीफ सिस्टम है जो 2300 किलोमीटर में फैला हुआ है। 400 डिफरेंट टाइप के कोरल्स आपको यहाँ पे मिलते हैं, 1500 से ज्यादा फिश की स्पीसीज और मॉलस्क की 4000 टाइप्स ऑफ स्पीसीज आपको यहाँ पे मिलेंगी। कोरल ब्लीचिंग वही है जब एनवायरनमेंट बहुत स्ट्रेस्ड हो जाता है, टेम्परेचर बढ़ जाए, पोल्यूशन हो जाए या फिर ओशन की एसिडिटी बढ़ जाए। इन दैट केस ये जो एल्गीज होते हैं स्ट्रेस की कंडीशन में जो जू जैंथलाई होता है वो कुछ ऐसे जीवों को पैदा करने लग जाता है जो इन कोरल्स के लिए सही नहीं होते, जो उन कोरल्स को नुकसान पहुंचाने लगते हैं जिनके ऊपर ये एल्गी बैठे हुए हैं। तो कोरल्स क्या करते हैं, इन एल्गीज को हटा देते हैं, बोलते हैं भाई आप ऐसे जीव लेकर आ रहे हो जो हमारे लिए सही नहीं है, तो आप जाओ हटो। तो जब वो उन कोरल्स को हटा देते, उन जो, अ, एल्गीज हैं उनको हटा देते हैं तो कलरफुल तो एल्गी होता है, जब वो एल्गी हट जाता है तो उनका कलर व्हाइट दिखने लगता है, तो ऐसा लगता है जैसे उनकी ब्लीचिंग हो गई है, उनका कलर चला गया है। And that is the reason कि इसे कोरल ब्लीचिंग कहा जाता है। ठीक है, हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो नेशनल डॉल्फिन डे के बारे में है। Union minister for environment forest and climate change ने अभी सिक्सटी सेवेंथ मीटिंग चेयर की है standing committee of national board for wild life की। तो national board for wild life की मीटिंग थी जहां पे ये डिसाइड किया गया कि 5 अक्टूबर को हम नेशनल डॉल्फिन डे ऑब्जर्व करेंगे। 5 अक्टूबर को अभी क्या होता है, 5 अक्टूबर को अभी Ganga river dolphin day observe किया जाता है। तो मतलब यहां पे फोकस केवल गंगेज डॉल्फिन पे होता है, लेकिन जब हमें नेशनल डॉल्फिन डे डिक्लेयर कर देंगे तो हम हर प्रकार के डॉल्फिन को कवर करेंगे, चाहे वो गैंगेटिक हो या फिर जो मरीन डॉल्फिन हैं वो हो। डॉल्फिन्स बहुत इंपॉर्टेंट इकोलॉजिकल इंडिकेटर्स होते हैं, मतलब पानी की हेल्थ कैसी है वो डॉल्फिन्स की सिचुएशन के जरिए आप पता कर सकते हो। नेशनल एक्वेटिक एनिमल डॉल्फिन को 2010 में डिक्लेयर कर दिया गया था। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल अर्थ आवर के बारे में है। पिछले सैटरडे 26 मार्च को 8:30 बजे अर्थ आवर देखा गया, जहां पर दुनिया भर में एक घंटे के लिए लाइट्स को ऑफ कर दिया जाता है। इसे स्टार्ट किया गया था world wide fund for nature के द्वारा 2007 में। ये एक एनुअल इवेंट है जो मार्च के आखिरी सैटरडे को होता है। 180 देशों में इसे ऑब्जर्व किया जाता है, जहां पर लोग global warming, loss of biodiversity और क्लाइमेट चेंज की ओर ध्यान आकर्षित करने के लिए एक घंटे के लिए लाइट ऑफ करते हैं। यहां पर हम ये पोर्ट्रे करते हैं कि ग्लोबल क्लाइमेट चेंज को लेकर हमें कदम उठाना है और लोगों को अवेयर करना है। इस बार का टॉपिक था शेप आवर फ्यूचर।
World Wildlife Fund for Nature की बात करते हैं तो 1961 में स्टैब्लिश किया गया था। एक इंटरनेशनल नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब इसमें गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं होती। दुनिया का सबसे बड़ा कंजर्वेशन ऑर्गेनाइजेशन है। उद्देश्य ये है कि प्लेनेट के नेचुरल एनवायरनमेंट को बचाएं और एक ऐसा फ्यूचर तैयार करें जहां पर ह्यूमंस और नेचर के बीच में एक सामंजस्य हो। हेडक्वार्टर्ड है स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में। हमारा next article Kaziranga national park and tiger reserve के बारे में है। अच्छी बात है, यहां पर जो कुछ भी न्यूज में है कॉन्टेक्स्ट में है। हाल ही में एक सेंसस हुआ है। यूनेस्को की जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट की flagship animal greater one horned rhino या इंडियन राइनो का सेंसस था, वो भी हाल ही में कंडक्ट किया गया। उस सेंसस में ये निकल के आया कि जो Kaziranga national park and tiger reserve है वहां पर वन हॉर्न राइनो की पॉपुलेशन इंक्रीज हुई है। ये पॉपुलेशन इंक्रीज लगभग 200 राइनोज की है जो 2018 की तुलना में है, तो काफी अच्छी बात है। काजीरंगा नेशनल पार्क या टाइगर रिजर्व आपको मिल जाएगा आसाम में, जो कि India का एक नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है। यह आसाम का सबसे पुराना पार्क है, जहां पर ब्रह्मपुत्रा का जो फ्लड प्लेन आपको मिलता है कार्बी आंगलोंग हिल्स के आसपास या साउथ में, वो उस फ्लड प्लेन्स में ये आसाम का पूरा नेशनल पार्क फैला हुआ है। फॉरेस्ट, वेटलैंड या ग्रासलैंड जो इस national park and tiger reserve का है, वो घर है इंडियन वन हॉर्न राइनोज का, टाइगर्स का भी और एलिफेंट्स का भी। जो फॉरेस्ट रीजन है काजीरंगा पार्क का, वो दुनिया की सबसे बड़ी संख्या जो राइनोज की है, इंडियन राइनोज की, उसको अकोमोडेट करता है। Over the time period tiger की पॉपुलेशन भी यहां पर बढ़ी है, केवल बात राइनोज की नहीं है। 2006 में यही कारण था कि इस काजीरंगा नेशनल पार्क को एक टाइगर रिजर्व का दर्जा भी दे दिया गया। फर्दर चूंकि बर्ड्स की डाइवर्सिटी भी यहाँ पे अच्छी खासी है, तो बर्ड लाइफ इंटरनेशनल ने इसे इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी रिकॉग्नाइज कर लिया। यहाँ पे जो पार्क का वाटर होता है वहां पर आपको गंगेस रिवर डॉल्फिन्स भी मिल जाएंगी। और काजीरंगा नेशनल पार्क यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी शुमार है, जहां पर great Indian one horn rhinos पाए जाते हैं। क्या निकल के आया फाइंडिंग्स में? फाइंडिंग्स में यही निकल के आया कि जो एस्टिमेटेड पॉपुलेशन अभी रिकॉर्ड की गई है वन हॉर्न राइनोज की, that is 200 more than the number recorded in 2018। जो संख्या हमें 2018 में मिली थी उसकी तुलना में यह संख्या 200 ज्यादा है, और जो संख्या है दैट इज 2613। तो 2018 में क्या थी? 2413। अच्छा, एग्जैक्ट 200 ना, थोड़ा अजीब है पर ठीक है। ये सेंसस इसलिए भी थोड़ा ज्यादा स्पेशल है बिकॉज इसमें ड्रोन्स का इस्तेमाल किया है हमने। पार्क को कई सारे कंपार्टमेंट में डिवाइड करके एनिमल्स का सर्वे किया गया है। इंडियन राइनोज की बात करें तो इन्हें Indian rhino, greater one horn rhino या ग्रेट इंडियन राइनो कई सारे नामों से पुकारा जाता है। ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ही पाए जाते हैं और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में है वल्नरेबल। तो ये रहेगी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कि ये वल्नरेबल है कि क्या है, वल्नरेबल है।
आइए अब बात कर लेते हैं ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्शन गाइडलाइंस के बारे में।
देखिए, माना यह जाता है कि भारत में जितना भी हम ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्ट करते हैं उसमें से 90% हम एग्रीकल्चर सेक्टर में ही यूज करते हैं, बाकी बचा हुआ 10% इसमें से 5% हम यूज करते हैं इंडस्ट्रीज के लिए और 5% हम डोमेस्टिक यूज के लिए, ड्रिंकिंग वाटर के लिए यूज करते हैं। अब इसी संदर्भ में आपके ग्राउंड वाटर कंट्रोल बोर्ड ने एक सर्वे कंडक्ट किया था, जिससे हमें यह पता लगता है कि भारत में लगभग 6500 के आसपास हम ग्राउंड वाटर यूनिट्स को यूज करते हैं और इसमें से 1034 ऐसी हैं जिसको हम ओवर एक्सप्लॉइट करते हैं। अब इन 1034 में से लगभग 250 ऐसी हैं आपकी जिसमें से हम 90 टू 100% एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं जितना वो रिचार्ज हो सकता है, और इन्हें हम क्रिटिकल कैटेगरी में रखते हैं। और कुछ 600 के करीब, यानी कि लगभग 700 ही लगा लीजिए आप, 681 हैं ये। ये कुछ ऐसी यूनिट्स हैं जहां पर आपको सेमी क्रिटिकल सिचुएशन देखने को मिलती है, जहां पर एक्सट्रैक्शन आपका 70 से 90% है जितना रिचार्ज हो सकता है। अब इन जनरल कहा यह भी जाता है कि दुनिया में जितना भी ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्शन होता है उसका अप्रोक्सीमेटली 1/4 भारत में ही होता है। तो यहाँ पर आपको इस चीज को ध्यान में रखना है, बिकॉज India के अंदर वाटर क्राइसिस आने वाले टाइम में बढ़ सकते हैं, जैसा कि हीट वेव चल रहा है, क्लाइमेट चेंज चल रहा है, इसकी वजह से ये सिचुएशन और ज्यादा खराब हो सकती है। अभी recently central ground water board के द्वारा एक गाइडलाइंस इशू की गई थी 2020 में। एनजीटी ने अभी ये कहा है कि ये जो गाइडलाइंस है ये सफिशिएंट नहीं है भारत के अंदर ग्राउंड वाटर क्राइसिस को मैनेज करने के लिए। साथ के साथ 2018 में भी कुछ इसी तरह की गाइडलाइंस इशू की गई थी जिसे एनजीटी ने स्क्रैप कर दिया था बिकॉज वो सफिशिएंट नहीं थी, ना ही वो सस्टेनेबल थी, जिसके बेसिस पे हम ग्राउंड वाटर को India में रेगुलेट कर सके। आइए अब थोड़ा बहुत जान लेते हैं सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड के बारे में भी। अब आपको ये याद रखना है कि ये आपकी एपेक्स एजेंसी है जिसे एस्टैब्लिश किया गया था 1970 में, और वैसे इसके पास पावर है आपके एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंडर, जिसके थ्रू ये ग्राउंड वाटर डेवलपमेंट को भारत के अंदर रेगुलेट करने की कोशिश करता है। ये आपकी मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंडर आता है, उसके अंडर एक सबॉर्डिनेट ऑफिस है, और ये India की एपेक्स एजेंसी है जो साइंटिफिक इनपुट देती है ग्राउंड वाटर के रिसोर्सेज को किस तरह से भारत में यूज किया जाए, मैनेज किया जाए, किस तरह से उनकी असेसमेंट की जाए, रेगुलेट किया जाए, इन सभी से रिलेटेड। तो आपको इस आर्टिकल में इतना ही जानना जरूरी था। धन्यवाद।